अब NEET दो हज़ार बाईस हो चुका है, तो आपने NEET दो हज़ार बाईस एग्ज़ाम से क्या सीखा? आपने आपने कौन कौन से गलतियों को किया है इस एग्ज़ाम के अंदर, और आप कौन कौन से गलती को दो हज़ार तेईस में आप रिपीट नहीं करेंगे जिसके वजह से आप सेलेक्ट हो पाएँ NEET दो हज़ार तेईस में। तो आज हम कॉमन मिस्टेक के बारे में चर्चा करेंगे जो हर स्टूडेंट ने किया ही किया है, इसी वजह से उसका स्कोर तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ के बीच में है। अगर आप ऐसी गलतियों को बार बार दोहराते रहेंगे तो NEET दो हज़ार तेईस भी क्रैक नहीं होगा। तो इसलिए ऐसी गलतियों से बचना है और इस गलतियों को दोहराना नहीं है। अगर आप अभी से संभल जाएंगे तो जब नज़दीक रहेगा NEET तो आप बहुत बेहतर करेंगे और NEET दो हज़ार तेईस में आप अपने विजय का परचम फैला पाएंगे। So hello everyone, this is Doctor S K Singh. I have done my M B B S from Maulana Azad Medical College. First, जो मैक्सिमम बच्चों ने गलती किया है that is equal weightage for all subject. कि मैक्सिमम बच्चों ने क्या किया है कि Biology को इजी मान लिया था और Biology को इजी मान के उस हिसाब से वो स्टडी नहीं उन्होंने कर पाए थे। तो Biology ऑब्वियस है कि इतना इजी नहीं है। अगर Biology इजी रहता तो आज दो हज़ार बाईस का पेपर आपने देखा होगा, उसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चन थे, चाहे वो असर्शन रीजन हो, मैच the following हो, स्टेटमेंट वाइज हो, तो आप उसे कर पाते और सेलेक्ट हो पाते। इसलिए आप अभी से प्रण ले लीजिए कि आपको कोई भी सब्जेक्ट को कम नहीं आंकना है, हर सब्जेक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इक्वल वेटेज देना पड़ेगा, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, चाहे वो बायो हो। अब क्या होगा इस साल, क्या होगा कि इस साल बच्चे बायो को बहुत बेहतर तरीके से पढ़ना शुरू करेंगे, एन सी ई आर टी पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे कि असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन करें, मतलब मैक्सिमम प्रैक्टिस ओरिएंटेड पढ़ना शुरू करेंगे। पर आपको पता होना चाहिए कि NEET के जो पैटर्न है वो हमेशा चेंज होते नजर आ रहे हैं। अगर मैं पैटर्न की बात करूं कि दो हज़ार बाईस में किसी ने परिकल्पना नहीं किया था कि सेल से इतने ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, बायोटेक्नोलॉजी से इतने ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, किसी ने परिकल्पना नहीं किया था कि मैच the following से इतने ज्यादा क्वेश्चन आएंगे। तो हमने क्या किया इस साल दो हज़ार तेईस के एग्जाम के लिए, दो हज़ार सॉरी ये दो हज़ार इक्कीस के बारे में बता रहा हूं, ठीक है। तो हमने दो हज़ार बाईस में क्या किया, दो हज़ार बाईस के प्रिपरेशन करने के लिए बायोटेक्नोलॉजी पढ़ना शुरू कर दिया, सेल पढ़ना शुरू कर दिया, राइट।
बट दो हज़ार बाईस में पेपर जो है के पैटर्न बदल गए, असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन आ गया, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आ गया और मैच the following वाला भी क्वेश्चन आ गया। तो देख रहे हैं आप कि ये जरूरी नहीं कि पिछले दो तीन साल से जो पैटर्न है वही पैटर्न रिपीट होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर आप सिंसियर स्टूडेंट हैं और दो हज़ार तेईस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको आपको हर सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज देना पड़ेगा, हर सब्जेक्ट में आपका एक्सेलेंस होना चाहिए, तभी आप NEET को क्रैक कर पाएंगे। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में जा रहे हैं तो वहां फिजिक्स दो घंटा पढ़िए, केमिस्ट्री दो घंटा पढ़िए, बायो दो घंटा पढ़िए, यानी छह घंटा आप इंस्टीट्यूट में पढ़िए और चार घंटा कम से कम सेल्फ स्टडी दीजिए, तब जाके कुछ बेहतर करने की उम्मीद लगाई जा सकती है। तो ये कॉमन मिस्टेक है जो हर स्टूडेंट करेगा इस बार कि बायो को ज़्यादा फोकस करेगा, केमिस्ट्री फिजिक्स को कम करेगा। ऐसा नहीं करना है, तीनों को इक्वली करना है, तीनों में बेहतर करना है। दूसरा सबसे बड़ा मिस्टेक होने वाला है जिसे आप अभी रोक देंगे तो बहुत ही बेहतर होगा, equal weightage theory and practice. अब क्या होगा कि बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे कि बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे, क्योंकि bio almost practice oriented questions आए थे, है ना, डिफरेंट क्वेश्चन आए थे, तो आप अभी से ही प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे, ये गलत हो जाएगा। आप सोच रहे हैं कि मेरा थ्योरी बहुत ही अच्छा है, है ना, बस प्रैक्टिस में रह गया, ये गलत स्टेटमेंट है, this is a wrong statement. अगर आपका थ्योरी अच्छा होता तो आप इस पेपर में बहुत अच्छा करते हैं, यानी थ्योरी में प्रॉब्लम है। अगर थ्योरी जैसे स्टूडेंट का अच्छा होता है तो उसका असर्शन रीजन भी अच्छा होगा, उसमें गलत नहीं करेगा, मैच the following में भी गलत नहीं करेगा, चाहे किसी प्रकार के क्वेश्चन आ जाए वो गलत नहीं करेगा। तो इसका मतलब आपका थ्योरी बहुत वीक है और इस थ्योरी को इन डेप्थ और बेहतर तरीके से समझना है। जब तक आप थ्योरी को बेहतर तरीके से नहीं समझोगे, खाली सुपरफिशियली रीडिंग डालोगे तो उससे नहीं होने वाला है। उसको बेहतर से समझना है, अपने आप से क्वेश्चन को क्रिएट करना है, है ना, तब जाके कुछ हो पाएगा। तो ये बिल्कुल मत कीजिएगा कि खाली प्रैक्टिस करते गए, थ्योरी को दरकिनार करिए, अगले साल तेईस में इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। तो इक्वल वेटेज देना है आपको थ्योरी का और प्रैक्टिस सेशन का। अगर आप मान लीजिए कि सेल्फ स्टडी सिक्स आवर कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी सिक्स आवर कर रहे हैं, तो तीन घंटा थ्योरी को दीजिए और तीन घंटा आपको प्रैक्टिस को देना चाहिए। ये तीनों बिल्कुल बराबर होना चाहिए, तब जाके बेहतर स्कोर हो पाएगा। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, join the online courses. Join the online courses क्यों है? अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे कि सर मैं तो सेल्फ स्टडी से कर सकता हूं। देखिए, इस उम्र में सेल्फ स्टडी से सिलेक्शन लेना टफ है।
नामुमकिन नहीं है, बट टफ है। टफ इसलिए है क्योंकि हम क्या करते हैं कि एक अगर मैं दस घंटे का आपको शेड्यूल दे दूं तो आप एक महीना तो बहुत डेडिकेटेड फॉलो करोगे, बस दस महीने के लिए फॉलो नहीं करोगे। ये कोई नहीं कर पाता। ये इंस्टीट्यूट आपको क्या करते हैं, रेगुलरिटी को मेंटेन करते हैं। एक चीज याद रखिएगा, किसी भी ऑनलाइन कोर्सेज को, किसी भी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने से आपका सिलेक्शन निर्धारित नहीं होता है। आप इस ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी इंस्टीट्यूट को अगर ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे पूछिएगा कि उनकी फीस क्या है। Let suppose एक ऑफलाइन सेंटर में गए आप और उनसे आपने फीस का पता लगाया, वो पचास हजार से लेके एक लाख तक आपको कह रहे हैं कि मैं पचास हजार से एक लाख लूंगा, बेहतर पढ़ाया जाएगा, डाउट के लिए अलग टीचर है, सबके लिए अलग है, एकदम फोड़ देंगे। आप आपके पेरेंट्स भी बहुत एक्साइटेड हो जाएंगे, वाह क्या बढ़िया इंस्टीट्यूट है, कहाँ था, अर्थ के ऊपर पहली बार आए। बट ऐसा कमेंट में हर कोई करता है, बट उसको फुलफिल बहुत कम लोग कर पाते हैं। उनसे कहिएगा कि ये एक लाख के बजाय मैं पांच लाख रुपए देने के लिए तैयार हूं। एक पेपर पे, स्टैम्प पेपर पे ये लिख दीजिए कि इस बच्चे का सिलेक्शन होगा और यदि नहीं होता है तो इस पांच लाख का पचास लाख रुपया आपको देना पड़ेगा, हम आपकी फीस का पांच गुना दे रहे हैं। आप यहाँ लिख दीजिए कि मेरा नाम ये है, मैं इंस्टीट्यूट का मालिक हूँ, मैंने इनसे ट्रिप फिफ्थ टाइम पैसे ज़्यादा लिए हैं, अगर इस बच्चे का सिलेक्शन नहीं होगा तो हम पचास लाख रुपए देंगे। अगर कोई लिख के दे रहा है तो उस इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले लीजिएगा, ठीक है। कोई भी लिख के देने के लिए तैयार नहीं है। इसका मतलब ये है कि किसी भी इंस्टीट्यूट में, चाहे वो ऑफलाइन हो, ऑनलाइन हो, मेरा कोर्स हो, पराया का कोर्स हो, कोई आपको श्योर कर ही नहीं सकता कि आपका सिलेक्शन हो जाए। यानी सिलेक्शन किस पे फिर डिपेंड करता है? इंस्टीट्यूट पे डिपेंड नहीं करा फिर तो सिलेक्शन किस पे डिपेंड करा? सिलेक्शन डिपेंड करता है आपके ऊपर, योर सेल्फ। आपके ऊपर सिलेक्शन डिपेंड करता है, किसी इंस्टीट्यूट के ऊपर, किसी ऑनलाइन के कोर्स के ऊपर नहीं करता है। ये इंस्टीट्यूट और ऑनलाइन कोर्सेज सिर्फ आपको रेगुलरिटी को फॉलो करवाते हैं ताकि आप रेगुलर बने रहें पढ़ाई में, और regularity always win, regularity always win, हमेशा रेगुलर लोग ही सफलता को प्राप्त करते हैं। तो अगर रेगुलर बनना है तो एक लाख दो लाख रुपए क्यों देना है? आप ऑनलाइन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप समय को बचाएंगे, आपको जाना आने में जो समय व्यतीत होता है, है ना, समोसा चाट और गोलगप्पे खाने में समय व्यतीत होता है, वो बचेगा। घर पे अच्छा खाना खाओगे, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, सही सोचोगे, मेमोरी पावर बढ़ेगी, अपने घर परिवार के साथ रहोगे, इससे बेहतर ऑप्शन क्या हो सकता है। आपका पैसा भी बच रहा है, पैसा भी बच रहा है। तो बेहतर है कि आप ऑनलाइन कोई भी छोटा मोटा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो मेरे भी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं।
चौथा इंपॉर्टेंट चीज है avoid mug up the things. हम क्या करते हैं कि Biology को समझ लेते हैं, अरे हिस्ट्री ज्योग्राफी है, और रटना शुरू कर देते हैं। रटना बंद कर दीजिए, उसे समझना स्टार्ट करिए, क्योंकि अब ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि आर बी सी की लाइफ स्पैन कितनी है, सौ दिन, एक सौ बीस दिन, चार सौ दिन, पांच सौ दिन। ये एट्थ का क्वेश्चन है, NEET का नहीं हो सकता है, ठीक है। Xylem is present in plant, crocodile, ये नहीं आएगा इस टाइप के क्वेश्चन, क्योंकि आप NEET देने जा रहे हैं, क्लास टेंथ में नहीं है, क्लास नाइन्थ में नहीं है। तो avoid the mug up the all the concept. Try करिए कि इसे कंसेप्ट को पढ़िए, इस कंसेप्ट को समझिए, चाहे वो फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, बायो का हो, कंसेप्ट ओरिएंटेड काम करना है। And everything is not free, ये ध्यान रखिएगा, हर चीज फ्री नहीं है। आप सोचेंगे कि फ्री में मैं यूट्यूब पे कर लूंगा, है ना, मैडम ने बहुत अच्छा दावा किया है, है ना, बहुत बढ़िया है, सब चीज अच्छा भी लगता है। बेटा ये सब चीज़ है ना दिखावा है, कुछ और, कुछ चीज़ और ही है। तो everything is not a free. हाँ, कुछ चीज़ें आप फ्री में कर सकते हैं, बट uh, हर चीज़ फ्री में नहीं हो सकता है। So you can join my course dropper to topper. अगर आप ड्रॉप करेंगे तो आप टॉप करेंगे, इसमें कोई भी शक नहीं है। और ये सत्ताईस जुलाई को स्टार्ट हो रहा है अनअकैडमी के ऊपर, जहाँ पे कोटा के बेहतरीन टीचर केमिस्ट्री पढ़ाएंगे, मैं आपको बायो पढ़ाऊंगा। कोड में डॉक्टर S K Singh लगा सकते हैं। कोड में अगर डॉक्टर S K Singh लगाएंगे तो आप डॉक्टर के गाइडेंस में आके पढ़ेंगे, आपको बीस प्रतिशत का डिस्काउंट मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात है the guidance. अगर डॉक्टर के फैमिली में मैक्सिमम डॉक्टर होते हैं, क्योंकि डॉक्टर उसे गाइड करता है, गाइडेंस में रहते हैं, तो आपको ये गाइडेंस मिलेगा। और इस कोड को लगा के आप किसी भी बैच, किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। एक मेरा एक्सक्लूसिव टेलीग्राम ग्रुप है, that is exclusive mentorship group for the NEET twenty twenty three. इसमें पाँच सौ बच्चे करने हैं, जो मेरे कोड से इनरोल करेगा उसी को मैं यहाँ पे एंट्री दूंगा। आप स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं जहाँ पे क्लियरली मेंशन हो कि कोड है nine five six zero seven eight four two one eight. इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, जहाँ पे क्लियरली मेंशन हो, तब मैं ये लिंक दे दूंगा। ये प्राइवेट है, आ, ये आप ढूंढेंगे तो मिल नहीं पाएगा। Thank you so much all of you, thank you.